हेलो दोस्तों, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ उपमा की रेसिपी। वैसे तो उपमा बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन कुछ बातों का ध्यान ना रखा जाए तो उपमा सॉफ्ट नहीं बनता है और बहुत बार होता है कि उसमें लम्ब्स पड़ जाते हैं। तो चलिए इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए उपमा बनाना शुरू करते हैं। और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। उपमा बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई के अंदर एक चम्मच घी गरम कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर उपमा घी में बना रही हूँ, आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट घी में बहुत अच्छा आता है। अब हम लेंगे सूजी। तो यहाँ पर इस कटोरी को माप कर मैंने सूजी ली है। तो बहुत ज़्यादा बारीक हो या मोटी हो, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं, लेकिन यदि सूजी थोड़ी दानेदार रहेगी तो उपमा और भी अच्छा खिला खिला बनेगा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है। सबसे पहले घी के अंदर इस सूजी को रोस्ट करेंगे। अब सूजी को गैस का फ्लेम लो रखते हुए धीरे धीरे रोस्ट करेंगे तो लगभग पाँच से छः मिनट का समय इसे रोस्ट होने में लग जाएगा। गैस का फ्लेम लो इसलिए रखना है क्योंकि सूजी को हमें घी के अंदर रोस्ट तो करना है, लेकिन इसका कलर चेंज नहीं करना है। तो यदि आप लो फ्लेम रखेंगे तो ये अच्छे से पक भी जाएगी घी के अंदर और इसका कलर भी चेंज नहीं होगा। तो इस तरह थोड़े से घी में इसे धीरे धीरे हम रोस्ट कर लेंगे। इस तरह से जब हम सूजी को रोस्ट कर लेते हैं तो इसकी लाइफ भी बढ़ जाती है। तो यदि आप टाइम बचाना चाहते हैं आगे के लिए तो इसे एक बार में इस तरह से घी के अंदर रोस्ट करके रख दें और जब भी आपको उपमा बनाना हो तो फटाफट फिर इसे उपमा आप तैयार कर सकते हैं। सूजी सारा घी अब्जॉर्ब कर लेगी और ये काफ़ी अच्छी खिली खिली हो जाएगी और इस तरह से ये थोड़ी फूल भी जाती है। और घी में इस तरह से रोस्ट करते हैं तो क्या होता है कि आगे जाकर क्योंकि सूजी के ऊपर घी की कोटिंग हो जाती है तो उसमें लम्ब्स भी नहीं पड़ते हैं। और ये देखिए अब सूजी काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है और बिल्कुल भी कलर नहीं चेंज हुआ है इसका, खुशबू आने लगती है इसमें से। तो ये कढ़ाई में ज़्यादा पके नहीं, इसके लिए एक बोल के अंदर इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस तरह से तैयार की हुई सूजी को यदि आप स्टोर भी करते हैं तो स्टोर भी कर सकते हैं। तो फटाफट जब इसे हलवा बनाना चाहें तो हलवा बना सकते हैं या और भी कई नाश्तों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे उपमा बनाने के लिए। तो इसके लिए दोबारा मैंने कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में हम डालेंगे घी। तो एक से दो चम्मच हम घी ऐड कर लेते हैं इसके अंदर। घी के अंदर सारी चीज़ें बहुत ही जल्दी से पकने लगती हैं, इसलिए गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे ताकि जो भी चीज़ हम डालें वो जल्दी से जले नहीं और धीरे धीरे पकें। सबसे पहले घी के अंदर हम रोस्ट करेंगे मूंगफली। तो यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैंने मूंगफली ली है और मूंगफली को भी हम इस घी के अंदर अब पका लेते हैं। थोड़ी देर में मूंगफली का कलर चेंज हो जाएगा और ये चटकने लगेंगी। तब इसमें चार पांच काजू इस तरह से हाफ कट करके डाल देंगे। काजू टोटली ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब काजू तो और भी जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो अब देखिए इनका कलर भी चेंज हो गया है। तो फटाफट हम इन्हें एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
इन्हें हम बाद में इस्तेमाल करेंगे ताकि इनका क्रंचीनेस बरकरार रहे। और अब कढ़ाई के अंदर हम डालेंगे सरसों या फिर राई। तो आधा छोटा चम्मच मैंने सरसों ली है। अब सरसों को हम अच्छे से चटकने देते हैं, यानी अच्छे से जब ये फूल कर चटकने लगे तब हम बाकी चीज़ें डालेंगे, क्योंकि यदि सरसों कच्ची रह गई तो फिर कड़वाहट आएगी उपमा में। तो अब ये अच्छे से पक चुके हैं तो ऐड कर लेते हैं इसके अंदर आधा छोटा चम्मच कच्ची चना दाल, यानी ये भिगोई हुई चना दाल नहीं है, सूखी चना दाल मैंने ली है। इसी तरह से आधा छोटा चम्मच ये डालेंगे इसके अंदर उड़द दाल। ऐड कर लेते हैं इसके अंदर आधा छोटा चम्मच जीरा और अब लो फ्लेम पर इन्हें भी पका लेते हैं। उपमा का बेसिकली जो स्वाद आता है वो इन्हीं चीज़ों से आते हैं, तो ये चीज़ें आप ज़रूर इस्तेमाल करें। और अब दालें और जो जीरा वगैरह है वो थोड़ा पक गया है तो इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो दो मैंने हरी मिर्च काट कर ली हैं। साथ ही डालेंगे इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक। तो हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, क्योंकि इसमें लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल तो होगा नहीं। और अब डालेंगे इसमें करी पत्ता। करी पत्ता आप ज़रूर से डालें क्योंकि इससे उपमा का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। ये सारी चीज़ें अब पक चुकी हैं तो हम डालेंगे इसमें एक मीडियम साइज़ का मोटा कटा हुआ प्याज। और प्याज को यहाँ पर हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस अच्छा ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक ही प्याज को पकाना है। तो प्याज का देखिए कलर चेंज हो गया है। तो अब इसमें सब्जियाँ डालेंगे। तो सब्जियों में मैं ले रही हूँ आधा कप ताज़ा मटर और एक मीडियम साइज़ की गाजर भी मैंने इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट कर ली है। तो यहाँ पर मैं मटर और गाजर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके अलावा भी यदि आप सब्जियाँ इसमें इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। उपमा में आप ढेर सारी सब्जियाँ खा सकते हैं, ये टेस्टी भी लगती हैं। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अपनी मनपसंद सब्जियाँ इसमें ऐड करें। अब तड़के के अंदर हमने सब्जियों को थोड़ी देर के लिए पका लिया है ताकि इनमें भी हल्का सा क्रंचीनेस बरकरार रहे। और जब ये थोड़ी पक गई हैं तो जिस कटोरी को माप कर हमने सूजी ली थी उसी कटोरी को माप कर तीन कटोरी हम पानी का ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड कर लेते हैं। और अब इस पानी के अंदर सब्जियों को थोड़ी देर पका लेंगे, क्योंकि सूजी डालने के बाद तो सब्जियाँ पकेंगी नहीं, तो पहले ही इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। तो इसे कवर कर देते हैं। दो से तीन मिनट में ही सब्ज़ी अच्छी सॉफ्ट हो जाती है और इसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी ना रखें, थोड़ा सा इसमें क्रिस्पीनेस रहेगा तो अच्छा लगेगा उपमा में खाने में। तो देखिए इस तरह से ये पूरी गल भी नहीं रही है और थोड़ी सी इसमें कसर बाकी है। तो इस स्टेज पर हम डाल देते हैं अब ये रोस्ट की हुई सूजी। थोड़ी थोड़ी सूजी डालते जाएँगे और अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। और देखिए जैसे ही सूजी पानी के अंदर जाएगी तुरंत पानी को अब्सॉर्ब कर लेगी और ये अच्छे से फूलने लगेगी। तो बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो गई है, कोई भी गुठलियाँ वगैरह इसमें नहीं पड़ी हैं। और गैस का फ्लेम अब हमें लो ही रखना है क्योंकि सूजी बहुत ही जल्दी से पानी को पी लेती है। तो यदि गैस का फ्लेम हाई रखा या इससे ज़्यादा देर खुला रखा तो सूजी बहुत ही जल्दी से फिर सूखी सूखी हो जाती है और उपमा फिर इतना सॉफ्ट नहीं लगता है खाने में। तो अच्छे से हमने सूजी को मिक्स कर लिया है और अब लो फ्लेम पर इसे ढककर हम दो से तीन मिनट के लिए और पका लेते हैं।
अब सूजी काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, फूल गई है तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। ये लास्ट में एक चम्मच डाला हुआ घी बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। साथ ही एक चम्मच नींबू का जूस ऐड कर लेते हैं। साथ ही डालेंगे इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और जो काजू और मूंगफली हमने रोस्ट करके रखी हैं वो भी इसमें ऐड कर लेते हैं। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने नींबू की जूस का इस्तेमाल किया है तो हल्का सा खट्टापन इसमें आएगा, लेकिन यदि आपको वो पसंद नहीं है तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब गैस का फ्लेम ऑफ रखते हुए कढ़ाई को हम ऐसे ही दो मिनट के लिए कवर करके छोड़ देते हैं ताकि उपमा है वो और भी अच्छा सॉफ्ट और खिला खिला हो जाए। और दो मिनट बाद देखिए जो उपमा है वो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और बिल्कुल भी सूखा सूखा नहीं है, फिर भी एकदम खिला खिला बहुत ही सॉफ्ट फ्लफी उपमा बनकर तैयार है। तो चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। उपमा को आप नारियल की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है उपमा के साथ। तो इसे चाहे तो ऐसे सर्व करें या फिर नारियल की चटनी के साथ सर्व करें, लेकिन एक बार इस तरीके से उपमा ज़रूर ट्राई करें। और कैसा बना आपका उपमा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।